श्री राम कथा के तीसरे दिन जोदपूर से पधारे गोवस श्री राधा कृष्णी जी महराज ने व्यास पीट से शिव पार्वती विवाव प्रसंग का वलनर किया। पुरुष के लिए भी पत्नीवर्ट धर्म है। पती अपनी पत्नी के अत्रीक्त किसी अनिकोवा इस्थान ना दे जो पत्नी का है। पत्नी के संबंद की इमंदारी ही पत्नीवर्ट धर्म है। पत्नी को पत्नीवर्ट धर्म के पालन से यदि वैकुंट की प्राप्ती होती ह तो पती को भी पत्निवत्र धर्म से पालन करने से वैकुंट की प्राप्ति होती है इस मौके पर कथा व्यास श्री राधा कृष्ण जी माराज ने कहा यद्यपी रिमाचल राज को पता है कि शंकर वगवान पूर्ण काम है माने जिनको और कोई चीज से काम ही नहीं है और कोई वस्तू से काम ही नहीं है ऐसे शंकर वगवान इनको मैं क्या हूँ अनेक लोग दरेच देने से पढ़ले दूले से संपख कर लेते कि क्या-क्या चीज गाड़ी लले का विचार है आपको पूंसी गाड़ी पसंद है आप बता दो पेड़ दो साथ ले जाते शंकर मोभल देलने विचार है आप बता दो क्म सक मोभल दूली क networking आप집ेया आज वही कम्रे में आंक आप देना तो आप टारणालके रखना तांकि हमोग करने गए, इससे पहले ही संपर कर लेते हैं लेकिन हम शिव जी से क्या पूछे गर हो तो एस ही का पूछे और गाड़ी में बैटने के जानकारी हो तो गाड़ी का पूछे और दूसरी चीज़ों का कुछ पुछ भूमी का हो तो पूछा भी जाए कोई बूमी का हो तो पूछा भी जाए तो इसकी ये महाराज जो बन पड़ा वो सामने रख जी रोते हैं पडोसी रोते हैं सहेलिया सब भाईया आज कल तो इतना रोते हैं लोग ठके वे बिचारे सो जाते हैं रोएं क्या लेकिन पहले बहुत रोते हैं तो इतना और कई बार तो बारातियों में से कई हो की आँखों में आज़ुआ जाते हैं बारातियों में से कई लोग रोने लग जाते हैं ऐसा कारोणिक वात्तावरण बन जाता पर भूला तो भूला तो लेकिन हमारे शंकर भगवान तो भाई सासु जी को रोता हुआ नहीं देख सके तो एक जेगे तो जाने लगे क्यों आरो कैसे किसी को एसे दुखी देख से बाखो में दी संगो सासु संगो जाए बहुत अची दंग से उनों ने संग जाए तब जाके सासु जी का मन थोड़ा अलका हुआ फिर अप गर में गई और गर में जाकरके और पारवती जी को गोदिम बिठाके पार्वती जी को गोदिम बिठा के कह रही है उस जमाने में बेटियां इतनी होती थी शाथी के समय बेटियों क्यों में इतनी होती थी गोदिम बिठा सके इदाई के समय हर मा बेटी को गोद में बिठा के सीख देती बेटी की हाइट इतनी होती थी की मा का कान समा करे मा का जो मुख है वो बेटी के कान तक पहुँचे है ये साइज रहती थी बेटी अब तो बहुत बात में देडी से शादी होने लगी बाल विवा को अपराद भी मानने लगी तो श्री मेना रानी पारवती जी को समझाती है बेटी रोज शंकर भगवान की पूजा करें वैसे तो ये शंकर भगवान के प्रती समर्पिती है इनको क्या बताने तो प्यास से पहले ही शंकर भगवान की पूजा कर रही है लेकिन फिर भी मा का कर्तव यह है बेटी को विदाई के समय सीख दे जटकर किसी अन्य पुरुष में जावे तो वो पुरुष सिर्फ ननननन होने चाहिए रभुननन होने चाहिए